नमस्कार। मकर राशि विद्वानों की राशि। मकर राशि वाले अपने विषय में माहिर होते हैं। अगर ये डॉक्टर हैं तो डॉक्टरी के क्षेत्र में माहिर होंगे, ज्योतिष हैं तो ज्योतिषी के क्षेत्र में। मकर वाले बहुत ही बुद्धिमान, धनवान और ज्ञानवान होते हैं। मकर राशि वालों को जीवन में आमतौर पर 35 से 40 वर्ष के करीब धन मिलता है और शोहरत पाने में स्वास्थ्य की वजह से कठिनाइयाँ आती हैं। अगर ऐसा कुछ हो रहा है तो आप हनुमान जी की नियमित उपासना करें और मंगलवार के दिन मीठी चीज़ का दान करें। अगर आप लोहे का सिक्का पर्स में रखते हैं या फिर मेन गेट में लटका दें शनिवार के दिन, यानी कि आप चाहें तो दो सिक्का भी ले सकते हैं लोहा का, एक पर्स में रखें और एक मेन गेट में लटका दें। इससे आप नकारात्मक ऊर्जा से बचे रहेंगे और तंत्र मंत्र से भी बचे रहेंगे, रिश्ते आपके बेहतर होंगे। मकर राशि वालों का वाले अगर विवाह के लिए आप अगर स्त्री हैं तो पुरुष से, पुरुष हैं तो स्त्री से मिलते समय कुछ बातों का ध्यान रखें जिससे कि बात एक बार में ही तय हो जाए। आपके लिए आप लड़का लड़की एक दूसरे से मिलना चाहते हैं तो शुक्रवार और बुधवार, साथ ही शनिवार का दिन आपके लिए बेहतर रहेगा मुलाकात के लिए। मंगलवार और गुरुवार को मुलाकात से बचें, कम से कम प्रथम मुलाकात से ज़रूर बचें। दोपहर बारह बजे के पहले ना मिले और कोल्ड ड्रिंक, शरबत वगैरह की व्यवस्था आप उस मुलाकात के दौरान खाने पीने की चीज़ों में ज़रूर करें। मकर राशि अपनी वाले अपनी उम्र सेहत के लिए रसोई में तीखी या मसालेदार चीज़ ना रखें और ना ही खाएं, ना बनाएं। आपको ज़्यादा तीखा और मसालादार खाना से बचना चाहिए। तीखी खाना से मंगल आपका खराब होगा और इससे हो सकता है आपको कुछ समस्या मंगल से जनित हो जाए। इससे आप बचने के लिए हरी पत्ती वाला पौधा, असली हो या नकली कोई भी चलेगा, किचन में रखें। अब हम बात करते हैं आपके लिए शनि का मंत्र जो आप सुबह शाम जरूर जपें, क्योंकि मकर राशि शनि के अंतर्गत आती है। शनि इनके शनिदेव स्वामी होते हैं। ओम संग शनिश्चराय नमः, इस मंत्र का जप अगर आप नियमित रूप से करते हैं तो आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। मकर राशि की कुंडली में अगर शनि और राहु का योग है, युति है, यानी नंदी योग, तो फिर इससे आपके स्वास्थ्य की समस्या बनी रहेगी और व्यक्ति को लगातार रोगों का भी सामना करना पड़ता है। न्यूरोलॉजिकल प्रॉब्लम होने की संभावना बन जाती है।
मकर राशि वालों को शनि धन भी देता है और अच्छा स्वास्थ्य भी देता है। शनि खराब हो जाए तो व्यक्ति का धन विवाद और रोग में खत्म हो जाता है या फिर फंस जाता है। मानसिक चिंता दूर करने के लिए और धन प्राप्ति के लिए शनिवार की शाम में सरसों तेल का दीपक जलाएं और नौ बार पीपल की परिक्रमा करें। साथ ही अगर आप भगवान शिव जी की वेदी पर हल्दी लगाते हैं और जल अर्पित करते हैं तो शनि संबंधी जो भी परेशानी है वो दूर हो जाएगी। अगर आपकी कुंडली में बुध कमज़ोर है तो फिर कर्जे पीछा नहीं छोड़ेंगे, नौकरी नहीं चलेगी और भाग्य साथ नहीं देगा। बुध को बेहतर करने के लिए अगर ऐसा हो रहा है आपके साथ तो रोज़ सवेरे ब्रश करने के बाद हरी सौंफ खाएं और हरे रंग का रेशमी रुमाल अपने पास रखना शुरू कर दें। इससे आपका बुध मजबूत होता चला जाएगा। मकर राशि वैसे तो विद्वानों की राशि है। मकर वाले विद्वान, धनवान और कभी-कभी बड़े अहंकारी होते हैं। इनकी समस्या भ्रम की होती है, कंफ्यूज बहुत होते हैं, दुविधा की समस्या होती है और वाणी की समस्या होती है। कभी-कभी बहुत ज़्यादा इमोशनल हो जाते हैं। आप अगर भगवान शिव जी की पूजा करें और अहंकार से बचें तो तमाम परेशानियों से आप बचे रहेंगे। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आता है तो प्लीज़ लाइक कर सब्सक्राइब करें। आपसे हम फिर मिलेंगे।